नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों शच्चाई शुनकर आँखों में आशु ना जाए तो फिर कहना जी दोसों हम आप शबी को बता दे कि अब आप रंकशी राजा बने वाले हो जी दोसों हम आप शबी को बता दे कि आपने अपने जुनकाल म शुक का कभी अपने असली च्छन नहीं देख पाई दोस्तों जो पेशा कमाते हैं वह पेशा इधर से तर चला जाता है आपकी युनकाल में एक परिशानी खत्म होती है तो कोई नया परिशानी आ जाता है जो युनकाल में कभी आप दिल से खुश नहीं हुए हैं शाती कोई कदर नहीं करता जो बात आप कहना चाहते हैं लोग उन्हें खिलियां उड़ा देते हैं दोस्तों आपकी जुनकाल में बहुत शारेशे दिन आए हैं जिन में आप अपने आश्वों को लेकर श्वैंग बेठे हैं फिर भी किशी को आप अपने दिल की हाल नहीं बताए तो दोस्तों हम आप शवी को बता दे कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लिकर अंत तक देखेगा दोस्तों अगर आपकी जूनकी ये शारी परिशानी जड़ से खतम ना हो तो फिर कहना जिया दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जो जानकार देने वाले हैं जो आपको शमाधान बताने वाले हैं दोस्तों आपको उन्हें बिल्कुल ही ध्यान से शुनिएगा बिल्कुल भी आज के इस वीडियो को आप प्रमिशना करें इसकी पना किजिएगा कि दोस्तों ये आपके जीवन का शवाल है आपकी जुनकाल में जो परिशानी लगतार कई वर्षों से चल रही है दोस्तों उन्हें शवी परिशानियों का शवाधान आज के वीडियो में बताने वाले हैं और दोस्तों आपकी परिशानी हंट्रेट पैट्शन जड़ से खत्म होगी इस बात की हम दावा करते हैं जियां दोस्तों तो आई दोस्तों वीडियो को परारम करते हैं शरपरिधम दोस्तों जो भी भगवान शुन डेव भुलिनात के शच्चे भगते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर ही करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे बंसे जय शरीदेव जय भॉलीनात लिख दे बगवान शुदेव और भॉलीनात के अश्यूम करपा आप शभी को प्राप्त होगी तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शुर्गों बता दें कि दुश्मन कभी भी आपको शफल होते नहीं देखशकते और दोस्तों आपकी शफलता के बीच रोड़े बनते रहते हैं और दोस्तों एक चीज आप नोटिस करेंगे कि जब भी आप शफल होते हैं जब भी आपके मन में फ्रशनता होती है जब भी आपको कुछ चीज आपके महनशी मिलती है तो दोस्तों यही दुश्मन आपके खिलाब कुछ ना कुछ नया अश्वनेंतर जरू बनाते हैं जिसे क कि आपके उसका क्या करें जो की आपके घर के अंदर ही बेठा हुआ है से तेइसे करके जुनकाल में अपने शेंवापन करते हैं आप हमेशा दुस्रों को खुशी देने के लिए अग्साओं को अपने शुभी अर्मानों के इससा कर diesen सब क्युlov कि अपने इससे विस सब कुछ कर दिखा अपने पास कुछ में रिकाशन दिखा दिखा है आपके जदबातों को कभी बी कदर ही नहीं किया ज़्यादोसों आपकी राशी वालों को हम बयाबाद पतना चाहेंगे कि आप लोग वेशे तो शेर की तरह होते हैं आपके शाथ चाहे की जितना भी बुरा क्यों नहीं हो आप लोग पलटकर सबसे अच्छाई रहते हैं सबके शाद अच्छाई करते हैं जे दोसों आपके मन में कभी भी दुसनों के प्रती द्वेश की भावना हिंता की भावना या पर योग हैं तो किशी के प्रती बुरा व पर फिर भी आपकी राशी वाले लोगों की सबसे अच्छी और दिल चल्स बात यह है कि आपका अगर शब कुछ लुट भी जाए तबाह भी हो जाए बरबाद भी हो जाए तो शब कुछ भिखर जाए फिर भी दोस्तों आप बना जो आत्मिश्वा से आत्मान समान है उन्हें कभी खोते नहें दूसरे के शामनें गिड़िज़ाते नहीं ज्यांधों आप हमेशा खुद को एक शडीह शरोग स्रुलान बनाना चाहते हैं कोई और नहीं है मेंर परस्लेक्ट का कार मालिक बना चाहते है और एक भीक मांगा गिड़िज़ आना और तो अगर आप कोई काम करने की ठान लें तो दोस्तों आप उन्हें पूरा करके ही छोड़ते हैं क्योंकि आपके राशी वाले जो लोग होते हैं थोड़ा जिदी पर होते हैं जिद से आप हर कारियों में शफलता की प्रापति कर लेते हैं और दोस्तों वह काम पूरा करके लिए चूढते हैं इसराशी Ing które जोपने लोग अगर किशे से प्यार भी करते ही तो दोस्तों आप लोग इस तरह उनके प्यार में या जाते हैं। कि अपने पार्टनर की जोटी से चोटी बात को भी आपने दिल पर लगा लेते हैं- seems के इमोशन से आपका इमोशन बहुत जल्दी जुड़ जाता है और दोसों इतना जल्दी आप भावनतों के रुपशे उनसे जुट जाते हैं कि छोटी चोटी बात पर भी आपको धर्द होने लगता है आपको लगता है कि वह व्यक्ति केश्य होंगी उनके प्रति आपका जो ख्याल है जो आदर शमान है वह बढ़ जाता है लेकि दोस्मों होता क्या है कि जो अगला व्यक्ति है वह आपके भावनों कदर नहीं करता आपकी फिलिंग को शमय नहीं पाते और दोस्वों आपको ठुगरा देते हैं और दोस्वों एशे में आपका जो दिल तूटता है जो आपका एमोशन को ठेस पहुंचता है मानो शमंदर में ही आग लग गई हो जिया दोस्वों और एशे शेहन से लिंसान तो दोस्वों एशे में आप उन्हें घृते मद्डि नहीं दे पाते दोस्वों यूगयै तो आप मदद करने के लिए आपके पास जितना भी कुछ होता है दोस्वों आप आगे बढ़ते हैं और उनकी mound करते हैं तो आप ये शाट साथ देखा गया है कि आपकी जो अच्छ दोस्तों अक्षर की अच्छाई ही आपको ऊच्छाई के लोगों के साव बूरा बना दोस्तों आपको भी अपने जुनकाल में तो को बातों का अब मुश्यज ध्यान रखना है कि ज्रादा भूलेपन बनने का प्रयाश्न करें करना है जो आप अपना फाइदा निकालते हैं और दोसों आपको यूज़ करते हैं इस्तिमाल करते हैं और जब उनका काम बन जाए तो दोसों फिर आपको पेजी ज़क छोड़ते पीए और फिर आप शी बात भी नहीं करते हैं क्या दोस्तों ये शब जो घटना है हम आपको बता रहे हैं ये शब घटना है आपके इशात नहीं हो रही है जिया दोस्तों आपनी राय हमें कमेंट के दोवारा जरूर बताएगा क्या दोस्तों यह लोग आपके जियोन में नहीं हैं हमें अपना जवाब कमेंड कर जरूर बताईएगा दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि यह आपकी राशी की लोगों का जो डिल हότε है वो बहुत बड़ा होता है दोसों आप लोग शब को बहुत जल्दी माप कर देते ही लेकिन दोसों हम आपको यह बात बता दें कि अब बहुत हो गया जी हां दोसों आपके शाथ जिसने भी गलत किया है उशे अब शबक शिक्षाने का मुका आ गया है उशे अब वैल्यू बताने का टाइम आ गया है आपका दोस्तों अब अच्छा टाइम आही गया यह शाही समझे लेकिन दोस्तों सावधान भी हो जाए दोस्तों जो गलती आपने पहले की है जो ठोकरें आपने पहले खाए हैं शिर्प आपको एक बात का ध्यान रखना है कि वही गलती आपको वापस अपने जोन में नहीं दोरना जो गलती आपने पहले की है उसे दोबारा शे आप करके अपनी लाइफ में और भी ज्यादा मुश्किलें खड़ी कर शकते हैं जिया दोस्तों आपका दिल्वेश्य तो बहुत बड़ा है इसलिए इसलिए आप लोग कई बार जो आपको धोका देते हैं उनके पीछ आपको बिलुकुल भी नहीं करना है जैंदोसों अब चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर आपकी अपकी बहुआव की कदर कब होगी दोस्तों हम आपको बता दे दोसे माप शिर्व को बता दे कि कलियोग के ने आप Surprisingly महराज भगवान शुनदेव की किरपादिश्ठी अब आपके उपर पड़ने वाली है जिया दोसों जैसा कि आप साहनते हैं कि शुन देव अभी वक्रिवस्ता में चल रहे हैं और इस चाल के वज़ेशें देव की खिर्पाद्रिष्टी आपके उपर पढ़ रही है और दोस्तों शुन देव किसी काभी बुरा होता हुआ नहीं देख शकते न्याय के देवता है और जो अन्याय करते हैं शुन देव उशे दंडित भी जरूर करते हैं पिशली दोस्तों आपको न्याय जरूर मिलने वाला है दोस्तों आप शिव को बता दें दोस्तों जो लोग आपके शाथ बुरा किये हैं आप उशे पलट कर कुछ नहीं कहते लेकि दोस्वों आप श्रीव को बता दें कि अब वक्त आ गया है जब आपको भी जवाब देना है जो आपकी जवाब देने का कि अब श्रुएंग कल्यूप की महराज श्रंदेव आपके शाथ हैं उन्होंने आपका हांथ पकड़ लिया है और आपकी शारिप पर परिबर्तन ओना सुरू हो जाएगा दोस्वाने वाले महिनंगे जुगरों की जाल में परिवर्तन होगी है दोस्व कोई शम्जे या फिर ना शम्जे लेकिन वक्त आप के ज़जबातों को जरूर समझेगा तोसों अब आपका शुमय जल्द सी जल्द बदने वाला है बस आप अपना कर्म करते रहें दोसों आप शुब को बताना चाहेंगी कि अब आपको अपने जुनकाल में बहुत बड़ा शुबलता मिलने वाली है जिनके बारे में आपने बता दें कि अब आपकी भक्तिशे कल्यों की महराज शुन्दे भहधी प्रेशन हो चुके हैं जिससे आभ आपके नई मीशाल शावित होने वाली है आपके यह जिन्दगी शुरू होने Woooodida अब आपकी ऐक अलग पहचान बनने वाली है शमाज में भी आपका मान शमान बढ़ने वाले हैं कवैं के दुआर आम के राशते पराने वाले हैं आप यंप 나와 य के लिए दूहां के लिए दोगनी कौनी तरकी आप करने वाले हैं ज्यां दोस्तों आपको बगति हैं हुआए लाइफ में आगे बढ़ते रही हो दोसह को बoga पर बहुत शारेशे लाब के मूखी खुलेंगे जिनिमें आपको कारी बीने कर पाएंगे लेकिन दोस्तों शमे अब आपका जो बदलेगा इन जिनिमें आपको वह गलतिया नहीं करनी है जो आपने पिछले शमे किया है जिया दोसों, हम आप शुको बता दें कि अश्मे, आप महत्पुन फिशला शोज समझ कर ही ले जिया दोसों, अपने विवेक्षे कारे करने की आपको उशकता है कारे चत्र में आपकी किशमत का पूरा श्योग मिलेगा आपको जो भी महनत है उनका पूरा पूरा फल प्राप्त होगा इस दोरान आपकी लोटरी भी लग शक्ती है श्रमाज में इस दोरान मानशमान बढ़ेगा आपके विवाय के जीवन में खुशी आने वाली है जिए दोस्तों शाती श्रंतान के ओर श्योग नयाव पहार मिल सकता है कोई शुव समचार भी मिल सकता है किशमत चमकने के कारण आपकी रुके हुए कारे भीयश में पूरे होने वाले हैं और श्रमाज में जो मानशमान आपने खोया था दोस्तों अब आपको फिर्शे प्राप्त होगा और फिर्श के छेतर में आपको परणती प्राप्त होशकता है वैपार में चल रही आपकी शारी परिशानियां अब धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे दोस्तों आयके नए श्रोत अस्थापित होने वाले हैं प्रस्तियां धीरे-धीरे बदलने वाली है प्रत्युगदा प्रिशा में भी आपको इस दोरान शुफलता प्राप्त होशकती है वर दोस्तों येश में आपको शुनदेप की घरपा पाने के लिए हर शनिवार को काले तिल के शाथ आटा और शकर मिला कर चीटियों को डाले इसके शाथी दोस्तों शनिवार की दिन काले तिल, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बरतन, उड़त की दाल आप जितना होशकी गरिबों में जरत मंदों में दान करें शनिवार के दिन बंद्रों को गूड और चने खिलाएं एवंग हमान चलिशा का भी पाट करें इशे शनी दोशों का जो शामना है मनुश को नहीं करना पड़ता है और हमान जिकी किरपा भी इंशे प्राप्त होती है दोस्वों आप शिको बता दें कि आप शनिवार के दिन शनी मंत्र का भी जाब करें जाब मंत्र है ओम शन शंचराई नमा दोस्वों इस मंत्र का एक शौट पार जाब करेंगे तो दोस्वों भगवान शुन्देप के गिरपा आपके जुनकाल पर निर्णतर पढ़ती रहेंगी इस दिन दोस्वों आप शिको बता दें कि और शनिवार की दिन भगवान हमान जी के यहां शर्षों का तेल का दीपक जलाई और सुन्दर कांड का पाट करें दोस्वों जुनकाल में आपके शारी कारें बनेंगी और शार दोस्वों और शिद्र जनकारियों के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद आपका दिन शुब रहें